नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज Bihar anm 10709 भर्ती के लिए जरूरी सूचना जारी की गई है। तो दोस्तों अभी हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar anm 10709 भर्ती की result कब तक जारी किया जाएगा और Bihar anm 10709 भर्ती की counseling प्रक्रिया कब से शुरू की जाएगी। counseling प्रक्रिया शुरू होने के बाद Bihar anm 10709 भर्ती के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया कब से शुरू की जाएगी। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया जैसे ही पूर्ण हो जाएगी तो सभी छात्रों की ज्वाइनिंग प्रक्रिया कब तक संपन्न कर ली जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए। Bihar anm 10709 भर्ती को जल्द से जल्द पूरा कराने के संबंध में सीएम नीतीश कुमार ने आज जरूरी नोटिस जारी कर दिया है। सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है कि Bihar anm 10709 भर्ती की जल्द से जल्द result जारी किया जा सकता है। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक Bihar anm 10709 भर्ती का result जनवरी माह में किसी भी तारीख को जारी किया जा सकता है। जैसे ही आज Bihar anm 10709 भर्ती का result जारी कराने के संबंध में सीएम नीतीश कुमार ने सभी अधिकारियों को निर्देश दिया तो सभी अधिकारी Bihar anm 10709 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया और result को तैयार करने में लग गए। उम्मीद की जा रही है कि Bihar anm 10709 भर्ती का जो result जारी किया जाएगा वो जनवरी माह में किसी भी तारीख को जारी किया जा सकता है। Bihar anm 10709 भर्ती का result जारी होने के बाद सभी अभ्यर्थियों को फाइनल result तैयार कर सूचित किया जाएगा। Bihar anm 10709 भर्ती का result जो जारी किया जाएगा वो Bihar anm, Bihar anm की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। मतलब दोस्तों आप Bihar anm 10709 भर्ती का जो result देख सकते हैं वो Bihar anm की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ही देख सकते हैं। अगर आपको Bihar anm की ऑफिशियल वेबसाइट नहीं मालूम है तो आप B T S C dot com पर जाकर सर्च कर सकते हैं। मतलब दोस्तों Bihar anm 10709 भर्ती का result जो जारी किया जाएगा वो Bihar anm की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जारी किया जाएगा।
Bihar anm
10709 भर्ती का result जारी होने के बाद सभी अभ्यर्थियों को को counseling प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। मतलब दोस्तों Bihar anm 10709 भर्ती की जो counseling प्रक्रिया शुरू की जाएगी वो फरवरी माह में शुरू की जा सकती है। Bihar anm 10709 भर्ती की counseling प्रक्रिया लगभग 15 फरवरी से शुरू की जाएगी, जिसमें सभी आपके शैक्षणिक योग्यता के अंकों को जोड़कर एक merit तैयार की जाएगी। उसी merit के आधार पर cut off निर्धारित किया जाएगा। हाई cut off वाले अभ्यर्थियों का Bihar anm 10709 भर्ती में सिलेक्शन किया जाएगा। मतलब दोस्तों Bihar anm 10709 भर्ती का जो हाई cut off निर्धारित किया जाएगा वो 90% तक रह सकता है। अगर किसी भी अभ्यर्थी का Bihar anm 10709 भर्ती में 90% है तभी उस अभ्यर्थी का सिलेक्शन Bihar anm 10709 भर्ती में हो सकता है। दोस्तों आपको तो मालूम होगा कि Bihar anm 10709 भर्ती केवल merit के ही आधार पर इसमें सिलेक्शन होगा।
इसलिए जिस भी अभ्यर्थी का Bihar anm 10709 भर्ती में हाई cut off रहेगा, उसी अभ्यर्थी का Bihar anm 10709 भर्ती में सिलेक्शन किया जाएगा। मतलब दोस्तों, अगर किसी भी अभ्यर्थी का Bihar anm 10709 भर्ती में सिलेक्शन हो पाएगा तो केवल merit के ही आधार पर बनेगा। अगर हाई merit वाले अभ्यर्थी ही इसमें हिस्सा लेंगे। दोस्तों, जैसे ही Bihar anm 10709 भर्ती का counseling प्रक्रिया पूरी की जाएगी, उसके बाद सभी अभ्यर्थियों को Bihar anm 10709 भर्ती में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया की सूचना अभ्यर्थियों को Bihar anm 10709 भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से शुरू दी जाएगी।